हेलो माई यूट्व फैमले नमस्ते कैसे हैं आज सब उमीद करती हूँ बहुत अच्छे से होंगे फ्रेंड्स आज मैं इनका टंपरोरी स्टर्टिंग करने जा रही हूँ और आप पूरा वीडियो देखें लाज से देखिए तो आपको भी समझ में आ जाएगा कि इस तरीके से टेंपरोरी स्टर्टिंग किया जाता है क्योंकि वह भी आना बहुत जरूरी होता है उसी से जदी आपको टेंपरोरी स्टर्टिंग करने आता है तो आप परमान एंटा स्टर्टिंग भी आसानी से आप कर सकते हैं तो ये वीडियो स्टार्टिंग से लेके लाज तक यह देख सकते हैं इसका टेंपरेचर रखेंगे 190 जदी आप टेंपरोरी कर रहे हैं तो 190 टेंपरेचर रखेंगे बाल का टेक्षर देख लीजे जदी बाल मजबूत है तो आप 230 भी रख सकते हैं जदी आपका कमजोड हेयर है थीन हेर है तो आप 190 आप रख सकते हैं, 130 भी रख सकते हैं, तो इनका मैं 190 रखी हूँ, उसके बाद आप देख सकते हैं, दो पार्ट में ही मैं डिवाइड की हूँ, ठीक है, और मैं अकेले ही कर रही थी इनका, तो हेर वर्ष करने के बाद, हेर इसपार करने के बाद अच्छ के बाद मैं कम से कम 10 से 15 बार एस्टेटनिंग मैं कर रही हूँ तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं हमारा टेकनिक यह एक फिंगर से कौम से मैं कौम कर रही हूँ और दूसरे हैंड से मैं एस्टेटनर पकड़ी हूँ और अच्छे से उपर से लिके नीचे तक करना है कम से कम 6 इसे शातबार आप देख सकते हैं स्ट्रेट्निंग रहा है और हो गया है और लाश्य आप देखेंगे कि एक पारी जल्ट आया है तो फ्रेंड्स घर में भी टी हमका उनला कर लोगा समय forces भी अच्शेयर इससे आप पर्मानेट एस्टेट भी कर सकते हो और जदी आपको एस्टेटिंग करना है तो आप जदी आपके पास सीरम नहीं है तो आप ये क्या बोलते हैं एलो वेरा भी लगा सकते हैं एलो वेरा जेल भी आप लगा के कर सकते हैं तो फ्रेंड्स ये देखिए पूरा विड भी आप कर सकते हैं ये वीडियो फ्रेंट्स पुरा लाज सक देखे जदी वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट करें क्या करने का तरीका मेरा अच्छा है और आपको कॉमेंट भी कर सकते हैं कि हमारे बताने का तरीका कैसा लगा आपको और हमारा वीडियो कैसा लगता है हमारे पार्लर पर जो रियल वर्क होता है मैं सिर्फ वही दिखाती हूँ और बाकी मैं कुछ भी नहीं दिखाती हूँ इनका हेर एसपाक वीडियो मैं नहीं डाली थी क्योंकि बहुत सारे मैं वीडियो डाली हूँ हेर एसपाके कोई रखता नहीं है कम से कम आपको दस दिन या एक वीक में तो शेंपू करना ही पड़ता है तो जब तक आप आप शेंपू करने के बाद फोड़ा सा चेंजिंग हो जाता है जो आपका रियल है बाल को दिखने लगता है तो फ्रेंड्स देख सकते हैं इनको पार्टी में ही जाना था इसलिए यह इसपा और एस्टरटनिंग करवा रही थी ठीक है तो आप पूरा वीडियो लाइस तक देखे और आगे का आप देख सकते हैं मैं किस तरह से सेक्षन निकाल रही हूं और कर रही हूं और इस तरह से आप जदी करते हैं तो आपके बालों में करने को मिलेंगे सिखने को मिलेंगे और मैं जो बताती हूं रियल बताती हूं रियल वर्क बताती हूं और जो बताती हूं मैं कुछ भी नहीं छुपानी कोशित करती मैं सब कुछ मैं चाहती हूं कि आपको मैं बताओं ताकि जदी कोई देखे तो उस चीज को सीखे और लगने का डर रहता है गरम गरम हीट लगेगा तो मतलब गरम लगेगा इसलिए टोवेल जरूर रखें और उसके बाद फ्रेंड्स फिर आप अच्छे से स्ट्रेटनिंग करें तो आप देख सकते हैं एक बार में कम से कम मैं पांच छे बार कर रही हूं उसके बाद एक तरफ क हो गया दूसरे तरफ का मैं उसी तरह जैसे पतला पतला ही शेक्शन लेकर के मैं कर रही हूं तो यह पूरा लास्ट देखें फ्रेंड्स और वीडियो अच्छा लागे तो जरू लाइक करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिलकुल ना खूले और आपके लिए वीडियो में एलानी कोशिस करूंगी तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक बाए अपना ध्यान रखेगा अपना फैमली अपने बच्चे का और आप देख सकते हैं